फाइव मिनट स्टोरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट दोस्त डॉक्टर वायरा की। सबसे पहले वैकुंठ चतुर्दशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं, जो कि आज है। साल में एक ही आज विचित्र दिन है जिस दिन भगवान शंकर को तुलसी अर्पण की जाती है और भगवान कृष्ण को आज के दिन बेलपत्र अर्पण किया जाता है। कितनी अलग बात है ना, कितनी विचित्र बात है कि मतलब दोनों को जो चीज़ें साल भर अर्पण नहीं अर्पण नहीं की जाती वो आ, कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को, जिसे वैकुंठ चतुर्थी कहते हैं, वैकुंठ चतुर्दशी कहते हैं, उस दिन की जाती हैं। और कहते हैं वैकुंठ की प्राप्ति के लिए हम ये कार्य करते हैं कि आज भगवान कृष्ण को हम गोपी चंदन लगाते हैं। और आज जो भगवान कृष्ण को गोपी चंदन लगाता है और जो यकीनन मानिए कि उसको वैकुंठ की प्राप्ति होती है, लाइफ में फिर उसे कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहती। तो देखिए जैसे चंदन लगाया जा रहा है अभी श्री कृष्ण भगवान को, इसी तरह से गोपी चंदन आज आप अपने घर में भी कृष्ण जी को ज़रूर लगाएं। और लाइफ में सक्सेस पाने के लिए देवा इन कृष्ण जी को भी गोपी चंदन लगा दो। देवी ने गोपी चंदन लगा रहा है देखिए, और इसी तरह से आपको अपने घर के कृष्ण जी को भी यस ऐसे थोड़ा सा गोपी चंदन लगाना है और ख़ुद भी लगाना है, माँ को भी लगा दो। और अगर आज आप ऐसा करते हैं तो आपको निश्चित ही रूप से वैकुंठ की प्राप्ति होती है। तो ज़रूर गोपी चंदन लगाइए आज। और एक कहानी, एक राजा था, वो रोज़ रात को वेश बदल कर, अपना रूप रंग बदल कर अपने राज्य में निकलता देखने के लिए कि उसके राज्य में सब सुखी हैं कि नहीं हैं। और उसके बाद टिश्यू पेपर पर रख दो। उसके बाद वो क्या करता कि देखता सब सुखी हैं, किसी को कोई कमी तो नहीं, अपने घर वापस लौट जाता। रोज़ रात ऐसे करता। लेकिन पाँच दिन लगातार जाने के बाद एक दिन उसने देखा एक लाश सड़क पर पड़ी हुई है और वो लाश को कोई कंधा नहीं दे रहा, उसके ऊपर कोई कफन नहीं डाल रहा, उस पर कोई कपड़ा नहीं ढक रहा। तो राजा को बड़ा विचित्र लगा। राजा ने कहा भाई ये लाश बदबू मार रही है, किसकी है? तो बोले अरे ये तो हमारा गोपीचंद है और ये बहुत ही बेकार आदमी था, बड़े इसके पाप कर्म थे और हम इसको बिल्कुल भी छुएंगे हम इसको बिल्कुल भी नहीं छुएंगे, अच्छा है पापी मर गया, दुनिया से बोझ खत्म हुआ। राजा को बहुत दुख हुआ। राजा ने गोपीचंद का घर पता किया, उसे कंधे पर लिया और ले जाकर उसकी पत्नी के सामने उसकी बॉडी को रख दिया। राजा जब उसकी पत्नी के पास पहुंचा तो बोला कि ऐसा तुम्हारे पति ने क्या कर्म किया है कि सब इससे इतनी नफरत करते हैं और इसे कोई छूना नहीं चाहता। तो पत्नी रोने लगी और बोली राजा जी यकीन मानिए मेरे पति जो थे साक्षात धरती पर देवता थे, उनके जैसा पुण्य आत्मा कोई नहीं था। बस उनकी एक ही परेशानी थी, वो रोज़ शराब की दुकान पर जाते थे, खूब मेहनत करते थे, हमें बहुत सुख देते थे, हमें किसी चीज़ की उन्होंने कमी नहीं कर रखी थी। रोज़ शराब की दुकान पर जाते थे, एक बोतल खरीदते थे, शराब की शराब को नाले में फेंक देते थे। फिर एक वैश्या के पास जाते थे, उसके पास कमरे में जाके उसको पैसे दे के कमरा बंद करने को कहते थे कि रात भर तुम्हें कोई और तंग ना करे, तुम ये सबको साबित करना कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, और कमरे से निकल कर घर वापस लौट के आ जाते। जब मैं अपने पति को कहती थी तुम ये सब क्यों करते हो, तो बोलते थे ये अच्छे कर्म हैं और मेरी याद रखना कि जब तुम मरोगे ऐसे कर्म कर रहे हो कि तुम्हें कोई चार लोग कंधे नहीं देंगे। तो मेरे हस्बैंड हमेशा मुझसे एक ही बात कहते थे, कोई बात नहीं, मुझे चार लोग भले कंधे ना दें, लेकिन इस राज्य का राजा मुझे एक दिन कंधा देने आएगा। ऐसी मेरी कामना और ऐसे ही मेरे कर्म हैं। राजा ने ये बात सुनी और वो रोने लगा, क्योंकि वो तो साधारण वेश में था, तो उस औरत को पता ही नहीं था कि सच में ये राजा है और उसे कंधे पर लेकर आया। राजा ने उसका बहुत मान सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया। मोरल ऑफ द स्टोरी ये है, जो दिखता है वो होता नहीं है। इसीलिए किसी भी इंसान को आधा अधूरा सच जानकर कोई दंड मत दीजिए। जो हो सकता है आपको दिख रहा हो वैसा ना हो, वो इंसान वाकई में कुछ अच्छे कर्म कर रहा हो। और किसी की मृत्यु के बाद उसे कंधा देने के लिए आगे ज़रूर आइए, चाहे आपकी नज़र में वो कितना भी ख़राब क्यों ना हो, लेकिन कंधे का अधिकारी वो है। कमेंट्स में जय माता दी, अपना और अपनों का रखिए खास ख्याल। गॉड ब्लेस यू. आपका दिन शुभ और मंगल में हो। और आज के दिन की शुभकामनाएं, कल के देव दिवाली की शुभकामनाएं। और दो मिनट का उपाय, ज़िंदगी बदल जाए, आज मेरा मेरे मेन चैनल पे जाके ज़रूर देखिएगा। राधे राधे, जय श्री।